बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। आज हम पढ़ने वाले हैं class 11 history सब्जेक्ट है, चैप्टर नंबर है नाइन, जिसका नाम है audyogik kranti यानी कि इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन। तो इस चैप्टर के जितने भी मोस्ट important question answers हैं, ठीक है, जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है, वो मैं आपको Hindi medium and English medium दोनों में ही इजीली समझाने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखें, आपको सभी क्वेश्चन आंसर समझ में आ जाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। पहला क्वेश्चन देखते हैं इस वीडियो का, जो कि काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसमें दो क्वेश्चन बेसिकली आपके बनेंगे। सबसे पहला ये बनेगा कि audyogik kranti जो थी वो ब्रिटेन में ही क्यों आई थी, ठीक है, सर्वप्रथम। और दूसरा, ब्रिटेन में जो आवागमन के साधन के रूप में जो नए नए आविष्कार हुए थे वो कौन कौन से थे, ठीक है। तो ये आपका पहला क्वेश्चन बनेगा। अब देखिए, इसमें एक चीज तो आप ये लिख सकते हैं कि audyogik kranti है क्या आखिर, तो एक पॉइंट तो आप ये लिख देंगे जब आप इसकी भूमिका बनाएंगे। तो ब्रिटेन में सत्रह सौ अस्सी के दशक और अठारह सौ पचास के दशक के बीच, यानी कि लगभग ये जो सत्तर सालों का समय जो रहा है, इसमें अर्थव्यवस्था का जो रूपांतरण हुआ है उसे कहते हैं audyogik kranti, ठीक है। तो audyogik kranti क्या है समझ में आ गई आप सभी को। आप समझिए इसमें आप क्या लिखेंगे कि जो ब्रिटेन था इसमें सर्वप्रथम क्यों आई थी। तो देखिए, ब्रिटेन के तीन हिस्से, एक तो है इंग्लैंड, वेल्स और स्कॉटलैंड। यहाँ पे क्या था, इन तीनों में ही एक ही राजतंत्र यानी कि एक ही सम्राट का शासन था। अब जब एक ही सम्राट का शासन होगा तो बाजार व्यवस्था एक रहेगी, ठीक है, मुद्रा व्यवस्था भी एक ही रहेगी, जो मुद्रा का प्रसार है वो भी एक ही रहेगा, एक ही सिक्का प्रणाली भी होगी। तो इसी तरह से यहाँ पे एक बाजार व्यवस्था एक पॉइंट बन गया। तो संपूर्ण राज्य में एक ही कानून व्यवस्था, एक ही सिक्का, एक ही मुद्रा प्रणाली और एक ही बाजार व्यवस्था थी। इस बाजार व्यवस्था में ये तीनों ही अपने इलाके से जो निकल आने वाली जो वस्तुएं होती थी उस पर कोई भी कर नहीं लगाते थे। अब जब कर नहीं लगाएंगे तो जब ये वस्तु जो है वो दूसरे देश में जाके ये बिचेगी, ठीक है, उसका जब क्रय हो जाएगा तो यहाँ पर जो पैसा प्राप्त होगा वो इन तीनों के लिए बहुत ज्यादा होगा, यानी कि ये बेनिफिट साबित होने वाला था इन तीनों के लिए, ठीक है। इसकी वजह से कीमत बढ़ जाती थी। सत्रहवीं शताब्दी के अंत तक मुद्रा का प्रसार अधिक हुआ एवं बाजार जो था वो तेजी से बढ़ने लगा था। दूसरा पॉइंट आ जाएगा कृषि क्रांति। अब यहाँ पे कृषि क्रांति से क्या तात्पर्य है कि ये तीनों जो क्षेत्र थे, ब्रिटेन खास करके, तो अठारहवीं शताब्दी में इंग्लैंड के एक बड़े इंग्लैंड जो था वो एक बड़े आर्थिक जीवन के दौर से गुजरा, इसे ही बाद में कृषि क्रांति कहा जाता है। अब ये थी क्या, तो क्या हुआ कि जो बड़े बड़े जमींदार थे इंग्लैंड में, जितने भी ये मान लीजिए बड़े बड़े जमींदार हैं, ठीक है, इन जमींदारों ने क्या किया, अपने आसपास की जो छोटी छोटी जमीनें थी इन जमीनों को अपने में ही मिला लिया और एक तो किसी ने तो कब्जा कर लिया और किसी ने इस पूरी जमीन को खरीद भी लिया या हड़प भी लिया। तो ऐसे करके इन्होंने क्या किया, जो जमीनें थी उसको अपनी बड़ी बड़ी भू संपदाएं भू संपदाओं में मिला लिया। इससे क्या हुआ, जो खाद्यान्न था, अब आपको पता है जब आपके पास जमीन ज्यादा है तो आप कृषि करने के लिए लोगों को आमंत्रित करेंगे, लोगों को आमंत्रित करेंगे तो खाद्यान्न बढ़ेगा, खाद्यान्न बढ़ेगा तो सिंपल सी बात है कि आर्थिक जो स्थिति है वो एक देश की बदलेगी। तो इसी को कहा गया कृषि क्रांति। अब कृषि क्रांति की वजह से जो audyogik kranti थी उसमें भी एक अहम भूमिका इसमें निभाई गई। अब देखिए इसमें दो पॉइंट अभी और हैं। एक है मुद्रा का विनिमय, ये तो अभी हमने देख लिया कि सत्रहवीं शताब्दी तक अंत तक आते आते मुद्रा का जो विनिमय था, पहले क्या होता था सत्रहवीं शताब्दी से पहले ब्रिटेन में कि शायद वस्तुतः ऐसा माना जाता था कि अधिक मात्रा में जो वस्तु विनिमय होता है, ठीक है, वो होता था। लेकिन जब सत्रहवीं शताब्दी आई तब क्या होने लगा, मुद्रा का प्रचार प्रसार, मुद्रा का विनिमय अधिक मात्रा में होने लगा, यानी कि आदान प्रदान के। फिर सबसे आखिरी जो अहम रोल प्ले करता है audyogik kranti में वो है मशीनों का आविष्कार, ठीक है, मशीनों का आविष्कार। तो ब्रिटेन में आधुनिक मशीनों का आविष्कार, जैसे कि चालक शक्ति, चालक शक्ति के रूप में यानी कि भाप का ज्ञान, भाप के इंजन का, ठीक है, तो मशीनों के आविष्कार शुरू हो चुके थे। इस कार्य से अधिक मात्रा में जब ये मशीनों का आविष्कार हो गया तो हमें पता है क्या होगा कि अधिक मात्रा में कम समय में जो काम था वो किया जा सकता था। श्रम के भी सस्ते हो गए थे, कोयला व लोहे की खदानें अधिक मात्रा में पाई जाने लगी थी, जिससे हथियार और ये वस्तु जो विनिमय था उसको खत्म किया गया। तो इस तरह से जो audyogik kranti थी वो ब्रिटेन में शुरुआत हुई। पहला पॉइंट बाजार व्यवस्था, दूसरा पॉइंट कृषि क्रांति, ठीक है, और उसके बाद तीसरा पॉइंट हो जाएगा वस्तु का विनिमय, चौथा मशीनी आविष्कार। तो चार मार्क्स का अगर बनता है तो चार लिख देंगे। अब समझिए इसके दूसरे पार्ट को। दूसरा पार्ट कहता है, देखिए दूसरा पार्ट हमारा क्या है, ये कहता है कि ब्रिटेन में आवागमन के जो साधन थे इसमें जो नए आविष्कार हुए वो समझाने। तो कौन कौन से नए आविष्कार हुए हैं, देखिए पहला आविष्कार था सड़कें। अभी देखिए नहरों के ऊपर और जो रेल है इसके ऊपर अलग से एक आपका लॉन्ग क्वेश्चन बनेगा, उसे हम वीडियो के सबसे एंडिंग भाग में देखेंगे। तो सबसे पहले सड़कें देखिए, स्कॉटलैंड के इंजीनियर जॉन पैक एडम, इन्होंने क्या किया, छोटे छोटे पत्थरों की सहायता से एक मजबूत सड़क बनाई जिसमें वाहन जो था, जैसे अभी आगे देखेंगे जो कार थी उसको दौड़ाया जा सकता था, ठीक है। उसके बाद नहरें, आपको पता है जेम्स ब्रिंडले के द्वारा बहुत सी नहरें बनाई गई थी, जैसे वसली कैनाल हो गया, और भी बहुत सारी चीजें थी। उसके बाद रेल इंजन, आपको पता है कि अठारह सौ दो, अगर आप ये डेट याद नहीं रखते तो भी कोई दिक्कत नहीं, अब ये लिख देंगे कि ट्रेविथिक ने प्रथम लोकोमोटिव इंजन की खोज की थी, जो कि क्या करता था, मशीनों जो खनन था, ठीक है, खनन में सहायता करता था। उसके बाद स्टीम शिप्स, स्टीम शिप्स यानी कि भाप से चलने वाली बोट। तो अमेरिकी वैज्ञानिक रॉबर्ट फुलटन ने अठारह सौ सात में भाप से चलने वाली जो बोट थी उसकी खोज की। उसके बाद आती है मोटर कार। तो देखिए धीरे धीरे क्या हो गया, अब यहाँ पे एक मोटर कार पॉइंट और समझ लीजिए पहले तो, कि उन्नीसवीं शताब्दी तक अंत तक आते आते एक जर्मन जो इंजीनियर था, ठीक है, जर्मनी इंजीनियर ने पेट्रोल से चलने वाली मोटर कार का आविष्कार किया। यानी कि सबसे पहले सड़कें आई, ठीक है, सड़कें आई जो पत्थरों से मजबूत करके बनाई गई, नहरें आई, बहुत सी नहरों का निर्माण किया गया। रेल इंजन, जब रेल इंजन का आविष्कार हो गया तो रेलवे लाइन आ गई, रेलवे लाइन आ गई तो धीरे धीरे आपको पता है जब हम सड़कों पे हमारा कब्जा हो चुका है, रेल इंजन पे कब्जा हो चुका है, यानी कि जो आविष्कार है वो हो चुका है, तो अब हमें क्या चाहिए, अब चाहिए हमें जल।
ठीक है, तो स्थल में सड़कें हो जाएंगी, रेल इंजन हो जाएगा, जल में नहरें हो जाएंगी और स्टीम शिप्स हो जाएगा, और स्थल में ही आप मोटर कार डाल सकते हैं। ठीक है, तो ये आपके पॉइंट हो जाएंगे जो ब्रिटेन में आधुनिक आधुनिक क्या जो आविष्कार हुए थे उसके बारे में। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन कंप्लीट हो गया आपका। चलिए अब इसे English में पढ़ते हैं इस क्वेश्चन को। तो English में लिखेंगे why did the first industrial revolution happen in Britain only, यानी कि जो इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन था वो केवल और केवल ब्रिटेन में ही सबसे पहले क्यों आया। And give information about the new inventions made in the means of transport in Britain. तो वो कौन कौन से आविष्कार थे वो समझाइए। तो सबसे पहले आप बता देंगे कि आखिर ये है क्या। तो the transformation of industry and economy that took place in Britain between seventeen eighty and the eighteen fifty, it's called first industrial revolution. अब वो कौन कौन से पार्ट्स थे जिससे आया था, तो सबसे पहला था मार्केट सिस्टम, उसके बाद agrarian revolution, exchange of money, invention of machine. तो ये चार पॉइंट थे जो आपको इस आंसर को इजीली लिखने में मदद करें। ठीक है, तो मैंने आपको बता दिया है, Hindi में समझा दिया, English में यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद आ जाता है amazing changes took place in the field of transformation from seventeen fifty to nineteen oh three. The credit for the this changes goes to new inventions and inventors. A brief description of this invention as it follows. तो सबसे पहले roads, canals, rail engine, steamships and the motor car. तो ये आप आंसर इसका इजीली इस तरह से लिख पाएंगे। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट समझ में आ गया सभी को, आगे बढ़ जाए। चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं। अब सेकंड देखने से पहले इसका मैं एक बार थीम चेंज कर देता हूँ एक अच्छा सा। हाँ अब ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। क्वेश्चन नंबर है सेकंड। अब ये प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें पूछा जाएगा audyogik kranti एक मिश्रित वरदान साबित हुई, इस तरह से पूछ लेगा, नॉर्मल था, ठीक है। या फिर ऐसे पूछ सकता है कि audyogik kranti के सकारात्मक और नकारात्मक परिणामों की चर्चा कीजिए, ठीक है। तो हमें सकारात्मक और नकारात्मक परिणाम बताने हैं या फिर जो मिश्रित वरदान साबित हुई इस कथन को हमें संबंधित करना। तो एक लाइन जब audyogik kranti ये सब पूछा जाएगा परिणाम, तो सबसे पहले आप यही लिख देंगे कि audyogik kranti क्या है, एक लाइन। तो ब्रिटेन में सत्रह सौ अस्सी के दशक से अठारह सौ पचास के दशक के बीच उद्योग और अर्थव्यवस्था का जो रूपांतरण हुआ उसे audyogik kranti कहते हैं। अब इसमें एक लाइन आप ये लिख सकते हैं कि audyogik kranti के दौरान ऐसे कई सारे आविष्कार हुए जिसने हालांकि इसे अच्छा अच्छा तो बनाया, लेकिन कई आविष्कार जो थे इसको गलत साबित किए हैं, ठीक है। तो सबसे पहले इसके सकारात्मक प्रभाव लिखेंगे। तो कैसे लिखेंगे कि audyogik kranti से नई नई मशीनों का आविष्कार हुआ जिसने उत्पादन में मशीनों का प्रयोग होने से मानव को भारी कामों से छुटकारा मिला एवं उत्पादन में वृद्धि हुई। यानी कि आपको पता है कि जब जो मशीनें हैं उनका आविष्कार हुआ, जब आविष्कार होता है तो सिंपल सी बात है भाई कि जो मशीनें हैं वो मानव यानी व्यक्ति से अधिक काम कर सकती हैं, और अधिक काम कर सकती हैं तो व्यक्ति को क्या छुटकारा मिल जाएगा और उत्पादन भी अधिक होगा। audyogik kranti से जो यातायात था यानी कि जो परिवहन था वो भी अधिक हो, अधिक मात्रा में उसके नए आविष्कार हुए और वो विकसित हुआ। संचार के नए नए साधन के आविष्कार होने लगे audyogik kranti की वजह से। तो एक तो मशीन, परिवहन और संचार। परिवहन के तीव्रगामी संसाधन जैसे कि नहरें हो गए, रेलवे के आविष्कार हो गए, इसने क्या किया, समय और दूरी पर मनुष्य ने विजय प्राप्त कर ली। अब देखिए इस पर्टिकुलर एक एरिया से यहाँ तक अगर आप बाय रोड जाते हैं तो आपको अगर दस घंटे लगते हैं, ठीक है। अब नहरों से जाते हैं तो आपको अगर आठ घंटे लगते हैं, और रेलवे से जाते हैं तो अगर आप तो रेलवे से जाते हैं आपको मुश्किल से दो से तीन घंटे लगते हैं, मुश्किल से। तो ये क्या हुआ, ये इनके आविष्कार जो अलग अलग होते गए यातायात में, इससे जो audyogik kranti थी उसका ये आज सकारात्मक पॉइंट बन जाएगा। उसके बाद एक और लिख सकते हैं कि audyogik kranti के फलस्वरूप मनुष्य की जरूरत तथा मनोरंजन की वस्तुएं सस्ती, अच्छी गुणवत्ता वाली मिलना संभव हुआ। हमने पिछले जो आपका चैप्टर नंबर सेवन था उसमें देखा था कि यूरोप जो था उसमें सत्रहवीं शताब्दी में, I think जहां तक मुझे याद है, जो मुद्रण क्रांति आई थी उससे क्या हुआ था, लोगों में पढ़ने की इच्छा जागने लगी और जो वस्तुएं थी वो सस्ती मिलने लगी थी, अच्छी गुण मतलब वस्तुएं नहीं जो किताबें थी सस्ती मिलने लगी, अच्छी गुणवत्ता वाली, और विचार जो थे वो एक जगह से दूसरी जगह फैलने लगे। वही सेम चीज audyogik kranti में हुई। इसमें बस ये चीज है कि यहाँ पे मनोरंजन की वस्तुएं हैं, यहाँ पे अच्छी गुणवत्ता वाली वस्तुएं हैं, और हाँ ये चीजें हैं। उसके बाद उद्योगों के कच्चे माल के मांग बढ़ने के कारण, उद्योगों में जो कच्चा माल था उसकी जब मांग बढ़ने लगी तो कृषि क्षेत्र में क्रांतिकारी सुधार आया, इससे खाद्य उत्पादन में वृद्धि हुई। फिर बैंकिंग प्रणाली का विकास हुआ। गांव से जो भी लोग गरीब थे वो अगर अपना व्यवसाय शहर में शुरू करना चाहते थे तो बैंक उन्हें ऋण भी प्रदान करते थे और बहुत हद तक उन्हें कई परिवहन के साधन भी उपलब्ध करवाते थे ताकि जो विकास है वो और तेजी से किया जा सके। तो आपको समझ में आ गया। औद्योगिक सका जो आप सकारात्मक पॉइंट लिखेंगे उसमें आप मशीनों का आविष्कार, यातायात, संचार के साधन और तीव्रगामी परिवहन के साधन जो है इसके बारे में लिख देंगे। और अभी और बताता हूँ आपको, एक दो पॉइंट और हैं, ठीक है। एक पॉइंट आप क्या लिख देंगे कि जो आ, कह सकते हैं वस्तुएं थी वो अधिक मात्रा में अधिक जगह पहुंच सकती थी, सस्ती मात्रा में। कृषि क्रांति में सुधार हुआ जिससे खाद्य खाद्य उत्पादन में वृद्धि हुई। बैंकिंग प्रणाली की वजह से जो व्यापार था उसको बढ़ावा मिल गया, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट आप इसमें इजीली लिख सकते हैं। Hindi में समझ आ गया। अब चलिए इसके नकारात्मक प्रभाव। अब नकारात्मक प्रभाव में जो सकारात्मक है उसका ही बस आपको थोड़ा सा उलट देना है। कैसे, देखिए इसे समझिए। पहला आप लिख देंगे कि इसकी वजह से, audyogik kranti की वजह से क्या हुआ कि जो घरेलू व कुटीर उद्योग थे वो धंधे क्या हो गए, समाप्त हो गए। घरेलू और कुटीर उद्योग क्या हो गए, समाप्त हो गए। क्यों हो गए? क्योंकि एक मशीन दस लोगों के बराबर और अच्छा काम कर सकती थी।
ठीक है, तो सबसे पहला छोटे छोटे उद्योग धंधे जो थे वो समाप्त हो गए। दूसरा, जो गांवों में कृषि होती थी लेकिन उससे गुजारा करना मुश्किल था, इसलिए ग्रामीण लोगों का रोजगार की तलाश में शहरों की तरफ आना आरंभ हो गया। अब जब रोजगार की वजह से लोग जो थे वो शहरों में आने लगे, शहरों में आएंगे तो सिंपल सी बात है जनसंख्या बढ़ेगी, जनसंख्या बढ़ेगी तो इसके कारण स्वास्थ्य सुविधा, शिक्षा सुविधा, पेयजल और आवास जैसी जो समस्या है वो उत्पन्न होगी। तो जो रोजगार बढ़ रहा था उस रोजगार की वजह से स्वास्थ्य संबंधी, शिक्षा, पेयजल और आवास संबंधी जो समस्याएं थी वो क्या हो रही थी, बढ़ने लगी थी। उसके बाद उद्योगों में स्त्रियों व बच्चों का शोषण होता था। क्यों होता था? उनसे जबरदस्ती काम करवाया जाता था, उस स्थिति में काम करवाया जाता था जिसमें वो लायक नहीं है। जैसे कि महिला जो अगर वो गर्भवती है तो भी उससे काम करवाया जाता था, ये काफी पीड़ादायक होता था। इसीलिए उद्योग की वजह से स्त्रियों और बच्चों का शोषण अधिक होता था। इसके कारण स्वास्थ्य और स्वास्थ्य पर उनके दुष्प्रभाव पड़ता था और कई बार तो इसकी वजह से मौतें भी हो जाती थी। अब देखिए जहाँ पे पेयजल अगर नहीं है, ठीक है, पेयजल अगर उपस्थित नहीं होगा तो सिंपल सी बात है वहां पे बीमारियां बनना तो बनता है, और बीमारियां बनेंगी तो सिंपल सी बात है मौतें तो बनती हैं। उसके बाद समाज जो था वो दो वर्गों में विभाजित हो गया। एक कौन, जो गरीब थे, जो मजदूर थे, जो काम करने के लिए जाते थे वो, तो एक था बुजुर्ग यानी कि बुजुर्ग यानी कि मध्यम वर्ग जो कि उद्योगपति का था। दूसरा यानी कि जो नगरों और देहाती के इलाकों में रहने वाले जो मजदूर का एक सर्वहारा वर्ग। ये दो वर्ग में बट गया, एक बुजुर्ग यानी कि मध्यम वर्ग जो कि उद्योगपति हुआ करते थे और एक जो नीचे के थे सर्वहारा वर्ग। ठीक है, तो ये वाला क्वेश्चन भी इजीली समझ में आ गया होगा आपको। क्वेश्चन नंबर सेकंड आप समझिए इसे English में। चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिए English में। To what extent do you agree with the statement that the industrial revolution proved to be a mixed boon? तो ये कैसे हुआ आपको ये समझाना है। ठीक है, मिक्सड बून कैसे साबित हुई यानी कि मिश्रित वरदान। डिस्कस the positive यानी कि सकारात्मक, नेगेटिव नकारात्मक कॉन्सिक्वेंस यानी कि जो परिणाम हुए थे किसके, इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन। तो परिणाम जब आप लिखेंगे तो एक लाइन तो आप सिंपल सा लिख देंगे कि आखिर ये है क्या, फर्स्ट इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन। उसके बाद positive effects on sorry positive effects of industrial revolution. तो first, second, third, fourth, fifth and sixth, छह पॉइंट मैंने आपको यहाँ पे लिख दिए हैं, आप इन्हें इजीली पढ़ पाएंगे। और उसके बाद बात करते हैं अगर हम नेगेटिव की, तो नेगेटिव में आप ये पांच पॉइंट लिख देंगे। ठीक है, तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर सेकंड भी समझ में आ गया होगा आप सभी को। Hindi में मैंने देखिए यहाँ पे आपको समझाई दिया है, ये रहा आपका Hindi में, और English में तो आपको मैंने दिखाई दिया, तो आप इसे इजीली इस तरह से समझ पाएंगे। चलिए आगे बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर जो हमारा थर्ड है, उससे पहले इसे आप दोबारा देख लीजिए। ये है आपका इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के पॉजिटिव इफेक्ट्स एंड ये नेगेटिव। अब समझते हैं question number third. Question number third की बात करते हैं।
तो थर्ड में देखिए क्या है, ब्रिटेन में जो नहरें हुआ करती थी, ठीक है, ब्रिटेन में नहरें और रेलवे का जो आविष्कार था उसे हमें समझाना है। या फिर इस तरह से पूछेगा, ब्रिटेन में नहरें और रेलवे के आविष्कार ने ब्रिटेन को एक जादुई, ठीक है, कैसा, एक जादुई पद पर क्या किया, अग्रसर कर दिया। ठीक है, जादुई पद पर कैसे अग्रसर किया ये समझाना। तो बेसिकली हमें इसके विकास के बारे में ही बताना है। तो सबसे पहले ब्रिटेन में नहरों का विकास। जब आप नहरों के विकास की बात करते हैं तो सबसे पहले तो नहरें होती क्या है, नहरें मतलब कि कैसे उपयोग में लाई गई ये समझाना है। तो प्रारंभ में क्या होता था कि जो नहरें थी वो कोयले को शहरों तक ले जाने के लिए बनाई जाती थी। ठीक है, एक या तो मान लीजिए जो बड़े बड़े जमींदार हैं, जो नहरों जो खदान है उनके मालिक हैं, उनके द्वारा ये नहरें कोयले को शहरों तक ले जाने के लिए बनाई जाती थी। क्योंकि औद्योगिक जो ऊर्जा होती थी उसके लिए शहरों में घर गर्म करने के लिए, उनमें रोशनी करने के लिए, औद्योगिक ऊर्जा के लिए कोयले की मांग जो थी वो बराबर बढ़ती जा रही थी, इसीलिए नहरों का आविष्कार किया गया। नहरों को आमतौर पर जो बड़े जमींदार होते थे ये अपनी जमीनों पर स्थित खानों में, खदानों में, जंगलों के मूल्य को बढ़ाने के लिए बनाई जाती थी। यानी कि नहरें जो थी वो अधिकतर देखा जाए तो वो जो व्यक्ति हुआ करते थे, बड़े बड़े जमींदार जो थे, बड़े बड़े मालिक जो थे, वो क्या करते थे, अपने व्यापार को और अधिक एक्सटेंड करने के लिए, एक्सपेंड सॉरी एक्सपेंड करने के लिए और बढ़ाने के लिए क्या करते थे, ये नहरों का विकास करते थे। उसके बाद नहरों के बारे में और पॉइंट देखिए आगे, एक पॉइंट लिखेंगे वर्सली कैनाल के बारे में। ये कैसा है, इंग्लैंड में सबसे पहली जो नहर थी वो वर्सली कैनाल में बनाई गई थी। ठीक है, मतलब वर्सली कैनाल थी जो कि सत्रह सौ इकसठ में किसके द्वारा बनाई गई थी, जेम्स ब्रिंडली के द्वारा। इसका प्रयोजन ये था कि वर्सले वर्सले के क्षेत्रों से, वर्सले के कोयला भंडारों से शहर तक कोयला ले जाया जाए। इस नहर के बन जाने के बाद कोयले की कीमत घटकर आधी रही। अब जब देखिए किसी एक स्थान पे, ठीक है, मान लीजिए यहाँ पे हर दिन अगर दस रुपए मतलब दस रोटी आती है, उनकी कीमत अगर एक रुपए है, अगर वहीं डेली अगर इसकी सौ रोटी आने लगी तो उसकी कीमत क्या हो जाएगी, सिंपल सी बात है वो कीमत घट जाएगी, वो कीमत पचास पैसे हो जाएगी या बीस पैसे तीस पैसे ऐसी हो जाएगी। जब वस्तु कोई ज्यादा आ जाती है तो उसकी कीमत ऑटोमेटिक घट जाती है। तो कोयला जो था वो शहरों तक अधिक मात्रा में पहुंचने लगा, कैसे, वसली कैनाल के नहर बनने की वजह से। तो कीमत क्या हो गई, घटकर आधी रह गई। उसके बाद नहरोन्माद, ये क्या है, ये कैसी अवधि थी, कैसी अवधि, सत्रह सौ अठासी से छियानवे, यानी कि आठ वर्ष का जो समय था ना, इन आठ वर्षों की अवधि को नहरोन्माद के नाम से जाना जाता है। क्यों जाता क्यों जाना जाता है, क्योंकि इस दौरान इस आठ वर्षों में छियालीस नहरों के निर्माण की नई नई परियोजनाएं हाथ में ली गई थी, जिनकी लंबाई कम से कम चार हजार मील से अधिक होनी थी। ठीक है, तो एक लिख दिया वसनी कैनाल, नहरोन्माद। अब नहरों पे नहरों के उपयोग में दो समस्याएं आती थी। कौन कौन सी दो समस्याएं? अब दो समस्याएं, अब आप ये समझिए कि आप किसी नदी के आसपास में रहते हैं तो सिंपल सी बात है भाई, जब वहां पे अगर आप मान लीजिए कि एक नाविक है, नाविक के लिए सबसे बड़ी चीज क्या है कि उसे जो जलपोत है, उसका जो जलपोत है, जो नाव है, उसे भीड़ भाड़ का सामना ना करना पड़े। तो कई क्षेत्र ऐसे थे जहां पर जलपोतों में, मतलब ये जलपोत जो नाविक हुआ करते थे, इन्हें भीड़ देखने को मिलती थी। तो इससे क्या हुआ, परिवहन की रफ्तार धीमी हो गई। साथ ही साथ जब पाला होता है, जब आपको कुछ दिखाई नहीं देता, बाढ़ होता है तब भी आप नहीं, और जब सूखा होता है तो आप इन नहरों का इस्तेमाल नहीं कर सकते। ठीक है, तो ये चीजें हैं नहरों के विकास के बारे में। अब समझिए ब्रिटेन में रेलवे के विकास के बारे में। ठीक है, तो ब्रिटेन में रेलवे के विकास की बात करें तो रेलवे के आविष्कार के साथ ही, जैसा कि क्वेश्चन में पूछा गया था कि ब्रिटेन में नहरों और रेलवे के आविष्कार ने एक जादुई विकास के पथ पर ब्रिटेन को अग्रसर कर दिया। तो वो कौन कौन से थे, नहरें और रेलवे। तो यही चीज आप रेलवे में लिख देंगे कि रेलवे के विकास के साथ औद्योगिकरण जो था वो ब्रिटेन में दूसरे चरण में पहुंच गया। कैसे पहुंच गया? क्योंकि जो अब सामान था वो अधिक मात्रा में तेजी से एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाया जा सकता था। पहले क्या था कि भाप से चलने वाले रेल का इंजन स्टीफनसन का रॉकेट अठारह सौ चौदह में बनाया गया था, जो कि काफी साब, सही साबित हुआ। ठीक है, अब रेलगाड़ियां जो थी वो एक ऐसा परिवहन बन चुकी थी जो जिससे वर्ष मतलब कि ये जो परिवहन का संसाधन था ये पूरे वर्ष उपलब्ध रहता था। साथ ही साथ ये काफी सस्ता भी था और तेज भी था, और माल तथा यात्री दोनों को ही एक जगह से दूसरी जगह अधिक तेजी से पहुंचा सकता था। तो क्या हुआ कि रेलवे यानी कि भाप के इंजन के आविष्कार की वजह से किसका आविष्कार हुआ, रेलवे का। रेलवे के आविष्कार की वजह से ये एक ऐसा साधन बन गया परिवहन का जो हमेशा उपलब्ध रहता था, काफी सस्ता भी था, काफी तेज भी था, माल और यात्री दोनों को ही कम आ, कम पैसे में, अधिक समय में और ज्यादा मात्रा में पहुंचा सकता था। अब इसमें कुछ आविष्कार हैं। एक है फुफकारने वाला दानव। अठारह सौ एक में रिचर्ड ट्रेविथिक ने एक इंजन का निर्माण किया जिसे फुफकारने वाला दानव कहते हैं। ये इंजन जो था वो ट्रकों को कॉर्नवाल के उस खान के चारों ओर खींच कर ले जाता था जहां पे रिचर्ड काम किया करता था। दूसरा है रेल मार्ग। कौन कौन से रेल मार्ग बनाए गए, कितने कितने बनाए गए ये बता देंगे। तो अठारह सौ पच्चीस में सबसे पहले स्टॉकटन और डार्लिंगटन, ये पूछा जा सकता है कि सबसे पहले जो रेल मार्ग थे वो कहाँ कहाँ पे बनाए गए थे। तो सर्वप्रथम अठारह सौ पच्चीस में स्टॉकटन और डार्लिंगटन के शहरों के बीच नौ मील लंबा जो रेल मार्ग था वो बना, जो कि चौबीस किलोमीटर प्रति घंटा यानी कि प्रति घंटा पंद्रह मील की रफ्तार से दो घंटे में तय कर लेता था। ठीक है, उसके बाद अठारह सौ तीस से अठारह सौ पचास के बीच ब्रिटेन में रेल पथ जो था वो दो चरणों में मिलकर कितना लंबा हो गया, छह हजार मील। पहले कितना था, चार हजार, उसके बाद कितना हो गया, छह हजार। उसके बाद रेलोन्माद जो था वो अठारह सौ तैंतीस से सैंतीस के बीच, ठीक है, अठारह सौ तैंतीस से सैंतीस में छोटे छोटे रेलोन्माद यानी कि छोटे छोटे जो ये रेल मार्ग थे वो बनाए जा रहे थे। लेकिन उसके बाद अठारह सौ चवालीस से सैंतालीस तक बड़े बड़े जो बड़े बड़े रेल हैं उनके पथ जो हैं, पटरियां जो हैं वो बिछाई जाने लगी और तकरीबन साढ़े नौ हजार मील लंबी जो रेल लाइन थी उसको बनाने की मंजूरी भी मिल गई। तो इस तरह से ये दो तीन आविष्कार हुए और रेल मार्ग कितना बड़ा था, ये सारी चीजें आप इस क्वेश्चन में लिख देंगे। तो समझ में आ गया आप सभी को आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड। चलिए आप समझते हैं इसे English. तो English में कैसे लिखेंगे, describe the invention of canals and railways in Britain, नहरों और रेलवे के आविष्कार। The innovation, the invention of canals and railways in Britain led Britain on the path of magical development, यानी कि एक मैजिकल डेवलपमेंट के पैथ पर ब्रिटेन को जो न्यू इन्वेंशंस हुए थे कैनाल्स एंड रेलवेज, इसने किस तरह से अग्रसर किया, कैसे लीड किया, ये समझाना है। सबसे पहले तो डेवलप कैनल्स इन ब्रिटेन ये लिखेंगे। उसके बाद आ, क्यों बनाई गई थी ये लिख देंगे। अब एक उदाहरण है वर्सली कैनाल, नहरोन्माद क्या है एंड जो प्रॉब्लम्स थी इनकी यूज में, ये सारे पॉइंट जो है वो आप इसमें इजीली लिख देंगे, ठीक है। उसके बाद आ जाएगा आपका डेवलपमेंट रेलवेज इन ब्रिटेन। तो the first steam locomotive, the hissing demon rail road and second rail road, ठीक है। तो ये सारी चीजें आप इसमें इजीली लिख देंगे। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड भी I hope कि आप सभी को इजीली तरीके से समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ जाएं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर देखते हैं फोर्थ। फोर्थ में है अब भाप की शक्ति, ये किससे जुड़ा हुआ है, रेलवे से, ठीक है, रेलवे से जुड़ा हुआ है भाप की शक्ति वाला प्रश्न। तो इसे समझिए कैसे लिखेंगे, या फिर ऐसे पूछेगा भाप की शक्ति का विभिन्न क्षेत्रों में व्यापक रूप से प्रयोग होने लगा, कैसे होने लगा, इसकी चर्चा कीजिए। देखिए काफी छोटा प्रश्न है। तो सबसे पहले ये प्रश्न पूछा जा सकता है कि सबसे पहले भाप की शक्ति का उपयोग कहाँ हुआ, तो भाप की शक्ति का सर्वप्रथम उपयोग हुआ था खनन उद्योगों में। कहाँ पे होता था सर्वप्रथम उपयोग? खनन उद्योगों में, ठीक है। उसके बाद जो भाप की शक्ति थी, ठीक है, भाप की शक्ति उच्च तापमान पर क्या कर सकती थी, दाब पैदा कर सकती थी। दाब यानी कि शक्ति, जिससे क्या होता था, मशीन जो थी उसे चलाया जा सकता था। भाप की शक्ति ऊर्जा का एकमात्र ऐसा स्रोत था जो मशीनरी बनाने के लिए काफी भरोसेमंद भी था और काफी खर्चीला और अच्छा भी था। अब इसमें आविष्कार आ जाएंगे कुछ, एक थॉमस सेवरी आ जाएगा और थॉमस न्यूकमैन और जेम्स वॉट। तो थॉमस सेवरी की अगर हम बात करें, थॉमस सेवरी ने सोलह सौ अठानवे माइनस फ्रेंड यानी कि खनक मित्र नामक क्या किया था, एक भाप का इंजन बनाया। ये क्या करता था कि छोटी छोटी गहराइयों में जाकर धीरे धीरे काम करता था और अधिक दबाव हो जाने पर उनका वाष्पित जो था वो बॉयलेटर फट जाता था। यानी कि ये एक तरह से ज्यादा गहराई के अंदर जाने तक जो खनक मित्र था माइनस फ्रेंड ये काम नहीं करता था।
फिर थॉमस न्यूकेमैन सत्रह सौ बारह यानी कि लगभग चौदह साल के बाद एक नया भाप का इंजन बनाया इन्होंने, जिसकी सबसे बड़ी एक कमी थी कि जो संघनन वेलन यानी कि कंडेंसिंग सिलेंडर जो था वो लगातार ठंडे होने की वजह से इसकी ऊर्जा खत्म होती रहती। जब ये खनन के लिए अंदर जाता था, ठीक है, तो इसका जो इंजन था वो अगर लगातार ठंडा होता रहता था तो क्या होता था, ये इसकी ऊर्जा खत्म हो जाती थी और खनन कार्य रुक जाता। तो ये दोनों ही क्या रहे, नाकामयाब रहे। और फिर आ जाता है आगे जेम्स वॉट। अब आगे आता है जेम्स वॉट। जेम्स वॉट के द्वारा बनाया गया इंजन केवल एक साधारण इंजन नहीं बल्कि एक पावर पूल यानी कि एक चालक के रूप में काम कर सकता था एवं इससे कारखानों में जो मशीनें थी वो शक्ति के द्वारा चलाई जाने लगी। यह अन्य इंजनों के मुकाबले सबसे अधिक शक्तिशाली इंजन था जिसका अधिक मात्रा में इस्तेमाल किया जाने लगा। अब देखिए, एक निर्माता थे मैथ्यू वॉल्टन, इनकी सहायता से जेम्स वॉट ने क्या किया था, सत्रह सौ पचहत्तर में बर्मिंघम में एक सोहो रिफाउंड्री का निर्माण किया। ये रिफाउंड्री क्या थी, इसमें इंजन बराबर मतलब स्टीम जो थे, स्टीम इंजन बराबर बढ़ती हुई संख्या में बनकर निकलने लगे थे। यानी कि ये जो रिफाउंड्री थी जेम्स वाट की रिफाउंड्री, इन्होंने क्या किया था, इस सोहो रिफाउंड्री में जो इंजन थे उन्हें और अधिक मात्रा में बनाना शुरू कर दिया था। अठारहवीं शताब्दी के अंत तक वाट वाट के जेम्स वाट के जो भाप से चलने वाले इंजन थे वो क्या होने लगे, द्रव चलित, यानी कि जो आ, पहले क्या होता था द्रव से चलते थे, यानी कि मान लीजिए पानी से चलते या किसी और चीज से, तो उससे चलने वाले इंजन खत्म हो गए। अब सिर्फ भाप के इंजन से चलने वाले, मतलब भाप से चलने वाले इंजन वही रह गए और उन्होंने इन इंजनों की जो स्थान था वो ले लिया। उसके बाद पहले क्या होता था कि धातु पीसने के लिए एक चक्के चलाने का काम कई घोड़ों के द्वारा किया जाता था, कई आदमियों के द्वारा। लेकिन जब से भाप की शक्ति का इस्तेमाल हुआ है तब से जनशक्ति यानी कि इंसान, अश्वशक्ति यानी कि घोड़े, इनकी जो निर्भरता थी अब वो खत्म हो गई है। अठारह सौ के बाद अधिक हल्की तथा मजबूत धातुओं के इस्तेमाल से जो अधिक सटीक मशीनी औजार उनका निर्माण किया जाने लगा। यानी कि पहले क्या होता था कि हल्की, देखिए एक तो अधिक हल्की होती थी, इससे हम सोचते थे कि हम की जो बहुत मजबूत हथियार वो बना लेंगे, लेकिन ऐसा नहीं होता था, ठीक है। तो अधिक हल्की तथा मजबूत, यानी कि हमने क्या किया, भारी भारी औजार जो थे वो पहले क्या होते थे, आ, काफी अच्छे नहीं होते थे। तो अब जब से ये मशीन के आविष्कार हुए हैं तब से हमने क्या किया, अपना वजन जो था वो उसे घटा के, अपने हथियारों का वजन घटा के अधिक हल्की और बहुत मजबूत धातुओं उनके इस्तेमाल किया, जो कि मशीनी औजार के निर्माण से वैज्ञानिक जानकारी से अधिक व्यापक प्रसार से भाप के इंजन की प्रौद्योगिकी और भी अधिक मात्रा में विकसित हो गई। तो इस तरह से जो भाप की शक्ति था उसका निर्माण इस तरह से व्यापक रूप में होने लगा था। तो समझ में आ गया आप सभी को आपका क्वेश्चन नंबर फोर्थ। अब इसे English में समझिए कैसे लिखेंगे। Describe the development of steam power, या फिर आ, मतलब steam power was widely used in various field, discuss in detail. कैसे? तो सबसे पहले तो लिखेंगे steam power was first used in mining industry. उसके बाद आपके जो सारे पॉइंट्स हैं वो आप यहाँ पे लिख देंगे, ठीक है। इसे मैंने आपको समझा दिया Hindi में, और English में आप यहाँ से इजीली इसे पढ़ पाएंगे। आगे बढ़ जाते हैं, आगे पॉइंट देख लेते हैं इसके। ये रहे इसके कुछ पॉइंट्स। तो इसमें बेसिकली क्या है, इसमें बताया जाता है जो मैंने आपको Hindi में इधर बताया समझाया था, ठीक है, कौन कौन से Thomas Savery, Thomas Newcomen, James Watt और धातु की शक्ति का इस्तेमाल, कौन कौन से औजार, ये सारी चीजें भी यहीं पे बताई। आगे देख लेते हैं बच्चों हमारा question number five. Question number five जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि इसे कई तरीकों से अलग अलग तरीके से पूछा जा सकता है। वो कौन कौन से तरीके हैं उसे समझिए। तो देखिए सबसे पहला तरीका ये पूछेगा कि audyogik kranti जो है इसके परिणामों की चर्चा कीजिए, ठीक है। अब देखिए इस क्वेश्चन में आप दो जगह कंफ्यूज हो जाएंगे, कहाँ कहाँ पे, देखिए समझिए। हमारा जो क्वेश्चन नंबर एक सेकेंड यहाँ पे था, कहाँ गया क्वेश्चन नंबर सेकंड, हाँ यही वाला है, आजा आजा, कहाँ गया कहाँ गया, ये रहा। इसमें क्या है, इसमें ये पूछा गया है कि audyogik kranti जो थी वो मिश्रित वरदान कैसे साबित हुई है। तो इसमें आपको इसके सकारात्मक और नकारात्मक पॉइंट लिखने हैं, ठीक है। जो हमारा अभी वाला क्वेश्चन है इसमें आपको क्या करना है, देखिए हाँ ये रहा, इसमें आप दोनों ही आंसर लिख सकते हैं, एक तो सकारात्मक और नकारात्मक लिख देंगे, ठीक है, और एक आंसर आप इस तरह से लिख देंगे कि जो महिलाएं थी उन पर किस किस तरह का अत्याचार हुआ था और जो मजदूर वर्ग था उस पर किस तरह का अत्याचार हुआ था। अब अलग अलग तरीके से इसे कैसे पूछा जाएगा, देखिए सिंपल ऐसे पूछ लेगा, ब्रिटेन में स्त्रियों के भिन्न भिन्न वर्गों के जीवन पर audyogik kranti का क्या प्रभाव पड़ा ये समझाइए, या फिर audyogik kranti के परिणाम स्वरूप औरतें और बच्चों के जीवन पर इसका क्या प्रभाव पड़ा वर्णन कीजिए, या फिर इस तरह से audyogik kranti, ठीक है, या फिर उद्योग कारखानों में काम करने वाली जो स्त्रियां थी और बच्चे थे, मतलब देखिए जो उद्योग था, ठीक है, उद्योग किस पर, उद्योग और कारखाने किस पर निर्भर थे, उनमें काम करने वाली स्त्रियों और बच्चों पर। इसे ही औद्योगिकरण के प्रारंभिक काल की एक घिनौनी तस्वीर कहा जाता है। इस कथन को समझाइए। या फिर ऐसे औद्योगिक क्रांति के दौरान महिलाओं तथा बच्चों की स्थिति को सुधारने के लिए कौन कौन से कदम उठाए गए, ये भी बताइए। तो महिलाओं से संबंधित जो भी आपका प्रश्न बनेगा audyogik kranti से संबंधित, वो सभी यहाँ पे कंप्लीट हो जाएंगे। चलिए आंसर शुरू करते हैं। सबसे पहले देखें मजदूरों के प्रभाव के बारे में। तो ब्रिटेन में सत्रह सौ अस्सी के दशक के बीच दशक और अठारह सौ पचास के दशक के बीच उद्योग और अर्थव्यवस्था का जो रूपांतरण हुआ है उसे प्रथम audyogik kranti कहते हैं, जिसके परिणाम जो मजदूर वर्ग था उस पर निम्नलिखित हुए। ठीक है, कैसे लिखें? सबसे पहले मजदूरों पर प्रभाव। तो audyogik kranti के फलस्वरूप समाज में मालिक और मजदूर इन दो वर्गों का उदय हुआ। हमें पता है जब audyogik kranti आई तो उसकी वजह से समाज में दो वर्ग का उदय हुआ। कौन कौन सा? एक मालिक और एक मजदूर। शहर में काम करने वाले निम्नतम आयु के अलग अलग शहरों में अलग अलग थी, यानी कि जो आयु थी वो अलग अलग शहरों में निम्नतम आयु अलग अलग थी काम करने वाले की। जैसे कि बर्मिंघम में थी पंद्रह वर्ष, मैनचेस्टर में सत्रह वर्ष की होती थी काम करने वाले बच्चे की या फिर व्यक्ति की, और डर्बी में होती थी इक्कीस वर्ष। उसके बाद काम करने के जो तरीके थे वो काफी निम्न हुआ करते थे, काफी खराब थे, जिससे कई लोगों की मृत्यु हो जाती थी। और ज्यादातर मृत्यु होती थी जल और वायु प्रदूषण की वजह से। जल की वजह से जो हैजे की बीमारी हो जाती थी, डेंगू की बीमारी हो जाती थी। वायु प्रदूषण यानी कि शरीर का रोग जिसे आप अपक्षय कहते हैं, ये हो जाता था। एक आंकड़ा है अठारह सौ बत्तीस में हैजे का एक भीषण विस्फोट हुआ जिसमें एक शहर में रहने वाले तकरीबन इकतीस हजार लोगों की मृत्यु हो गई थी, जो कि जल प्रदूषण की वजह से हुआ था। सरकार और चिकित्सक जो थे उन्होंने इन मौतों की तरफ कोई भी ध्यान नहीं दिया, जो मालिक थे उन्होंने भी कोई ध्यान नहीं दिया। तो ये प्रभाव पड़ा audyogik kranti का मजदूरों पर। उसके बाद प्रभाव देखिए बच्चे और महिलाओं पर। audyogik kranti, ठीक है, बच्चे और महिलाएं। तो सबसे पहला पॉइंट आप लिखेंगे कि शैशव अवस्था में बच्चों की मौत, गरीबी, गरीब मजदूर खासकर बच्चों की दुर्दशा, पर्यावरण का क्षय और हैजा तथा तपेदिक की बीमारियां औद्योगिकरण की देन थी। यानी कि जो औद्योगिकरण से निकलने वाला जल होता था, जो वायु होती थी, उससे शैशव अवस्था में जब बच्चे शिशु होते थे, दो चार साल के, एक दो साल के, तभी उनकी मृत्यु हो जाती थी, खास करके गरीब बच्चों की, क्योंकि पर्यावरण के रोग, तपेदिक कई सारी बीमारियां होती थी जो औद्योगिकरण की देन थी, इसी वजह से इन बच्चों की मौत हो जाती थी। साथ ही साथ जो छोटे छोटे बच्चे थे उन्हें काम में लगाया जाता था। काम में लगाने की वजह से बच्चों के बाल मशीनों में फंस जाते थे, उनके हाथ कुचल जाते थे, उनकी मृत्यु हो जाती थी। मशीनों में गिरकर बच्चे मौत के मुंह तक भी चले जाते थे, बहुत मतलब बच्चे मशीनों में गिर जाते थे तो उनकी मृत्यु हो जाती थी। अब देखिए कोयला खाने जो थी उनका रास्ता संकरा था, यानी कि छोटा था और टेढ़ा मेढ़ा था, जहाँ पे सिर्फ और सिर्फ बच्चे ही जा सकते थे, तो वहां पे बच्चों को भेजा जाता था, जहाँ पे दुर्घटना का भय बना रहता था और दुर्घटना होती भी थी तो बच्चे मर जाते थे, जिसका मालिक पर, उस खदान के मालिक पर कोई असर नहीं पड़ता था। उसके बाद गंदी बस्तियों में रहना, गंदी बस्तियों में रहना, कम मजदूरी में अधिक घंटे काम करना, ये उस समय स्त्रियों और बच्चों के लिए आम बात हो चुकी थी। भोजन की कमी की वजह से और लड़ाई होने की वजह से, यानी कि द्वेष जो गुस्सा होता है गरीबी की वजह से, गरीबी एवं अधिक काम करने की वजह से कई परिवारों में बिखराव भी होने लगा था। बिखराव क्यों हुआ था? एक दूसरे से कोई बात नहीं करता था, गुस्सा रहते थे, भोजन नहीं मिलता था, गरीब थे, अधिक काम करना पड़ता था, कम पैसा मिलता था, इन सभी चीजों की वजह से। एक और दुर्व्यवहार देखने को मिला कि पुरुष जो थे उनकी अपेक्षा महिलाओं को मजदूरी थोड़ी कम दी जाती थी, इन्हें दस दी जाती है तो उन्हें आठ दी जाती थी, सात दी जाती थी। ये काफी अत्याचार हो रहा था। महिलाओं को काम जो था वो निम्नतर स्थितियों में, यानी कि जब वो गर्भवती भी है, ठीक है, तब भी उन्हें काम करवाया जाता था। अगर वो बीमार है तो भी उनसे काम करवाया जाता था, मरो या कुछ भी करो हमें हमारा काम चाहिए, ऐसा सीन था। उच्च वर्ग की महिलाओं का जीवन काफी सुविधापूर्ण था, काफी आनंददायक था। इसके विपरीत निम्न वर्ग की महिलाओं का जीवन काफी संघर्षपूर्ण था। जो उच्च वर्ग की महिलाएं थी उन्हें वित्तीय स्वतंत्रता यानी कि पैसे वैसे की स्वतंत्रता जो थी वो मिली हुई थी और उनके आत्मसम्मान में भी वृद्धि होती थी क्योंकि उनके पास पैसा था। सिंपल सी बात है भाई, जिसके पास पैसा होगा लोग समाज में उसे इज्जत देते ही देते हैं, ठीक है। तो ये समझ में आ गई। ये हो जाएंगे बच्चे और महिलाओं पर जो हमने देखे थे अभी, क्या था ये, हाँ, प्रभाव। अब समझिए कि audyogik kranti के दौरान महिलाओं तथा बच्चों को बच्चों की स्थिति सुधारने के लिए को जो कदम उठाए गए वो कौन कौन से थे। तो चार कदम थे। सबसे पहला था अधिनियम अठारह उन्नीस, अधिनियम अठारह तैंतीस, अधिनियम बयालीस, अधिनियम सैंतालीस। तो अधिनियम समझिए फर्स्ट अठारह उन्नीस, इसमें क्या था, अठारह उन्नीस से आप याद रखेंगे, इसमें से नौ निकाल लीजिए, ठीक है, नौ हमने निकाल लिया। तो अब इसमें समझ लीजिए कि नौ वर्ष से कम आयु वाले बच्चों से आप फैक्ट्री में काम नहीं करवा सकते हो, और जो उससे अधिक के हैं उनके लिए क्या की गई, काम करने की सीमा तय कर दी गई। कितनी कर दी गई, बारह घंटे, ठीक है। उसके बाद आया अधिनियम तैंतीस, अठारह सौ तैंतीस। इसमें क्या था कि आप इन नौ वर्ष से कम आयु वाले जो बच्चे हैं इन पर काम करवा सकते हैं, लेकिन सिर्फ एक ही जगह, कहां पर, रेशम की फैक्ट्रियों में, और बड़े बच्चों के काम निर्धारित जो घंटे थे वो निर्धारित कर दिए गए। फिर आया खान कोयला खान अधिनियम अठारह सौ बयालीस। इसमें यह कहा गया दस वर्ष से कम आयु वाले बच्चों और स्त्रियों से खानों में काम पर प्रतिबंध। अठारह सौ बयालीस पहले क्या था, नौ वर्ष से बच्चों के लिए था, अब यह कह दिया कि दस वर्ष से कम आयु वाले जो बच्चे हैं उन पर आप खानों में यानी कि जो खदानें होती हैं उस पर काम नहीं ले सकते हो। फिर आया फील्डर्स फैक्ट्री अधिनियम। इसने ये कह दिया कि भाई अठारह वर्ष से कम उम्र वाले बच्चों व स्त्रियों से आप किसी भी सेक्टर में, चाहे खनन हो, रेशम हो, किसी भी सेक्टर में आप उनसे दस घंटे से अधिक काम नहीं ले सकते हो, ठीक है। तो ये चीजें थी जो आपको audyogik kranti के दौरान महिलाओं तथा बच्चों की स्थिति को सुधारने के लिए जो कदम उठाए गए थे उसे समझने में मदद करेगी। तो यहाँ पे आपको ये समझ में आ गया आपका क्वेश्चन का आंसर इजीली। चलिए अब इस आंसर को एक बार हम पूरा समराइज कर लेते हैं क्योंकि काफी बड़ा आंसर हो गया, काफी सारे प्रश्न हैं इसमें। तो देखिए ये हैं आपके टोटल छह प्रश्न, छह नहीं है पांच है बेसिकली। इन्हीं पांचों प्रश्नों का उत्तर आपको सिर्फ और सिर्फ इतना लिखना है, ठीक है। अब इसे English में समझते हैं। तो English में लिखेंगे discuss the consequence of industrial revolution, या फिर इस तरह से what was the impact of industrial revolution on the life of different sections of women in Britain, या फिर इस तरह से what were the effects of industrial revolution on the lives of women and children, describe। और इस तरह से पूछ सकता है justify the statement industry was heavily depended dependent on women and children working in factories, this gives a grim picture of the early period industrialization। या फिर इस तरह से पूछ सकता है what steps were taken to improve the condition of women and children during the industrial revolution। तो देखते हैं इसका आंसर भी आप इसी तरह से लिख देंगे। सबसे पहले तो इसके इम्पैक्ट क्या थे वर्कर्स पे आप लिख देंगे, और उससे भी पहले एक भूमिका जब आप बनाएंगे तो बता देंगे कि फर्स्ट इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन आखिर है क्या, ठीक है। तो सबसे पहला इम्पैक्ट वर्कर्स पे, सेकंड जो इम्पैक्ट है वो लिखेंगे इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन की इम्पैक्ट चिल्ड्रंस एंड वुमेन्स पर, और उसके बाद जो कदम उठाए गए हैं, ठीक है, कौन कौन से कदम उठाए गए हैं, act eighteen nineteen, act eighteen thirty, mines and कोयला mines act eighteen forty two and Fields factory act eighteen forty seven. तो ये सारी चीजें आप इजीली यहाँ पे लिख देंगे, ठीक है। तो इस तरह से आपका ये क्वेश्चन भी यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। चलिए सभी क्वेश्चन आंसर अभी तक के जो मैंने आपको इस वीडियो में समझाए हैं वो आपको दोबारा से दिखा देता हूँ। पहला प्रश्न, audyogik kranti ब्रिटेन में ही क्यों आई और ब्रिटेन में आवागमन के नए साधन। Why did the funds, uh, first industry, industrial revolution happen in Britain only, and give information about the new invention made in the means of transportation in Britain. Second, audyogik kranti एक मिश्रित वरदान साबित हुई, चर्चा कीजिए अथवा audyogik kranti के सकारात्मक तथा नकारात्मक परिणामों की चर्चा कीजिए। To what extent do you agree with statement that the industrial revolution proved to be a mixed boon? Discuss the positive and negative consequences of industrial revolution. Second, Britain में नहरें और रेलवे के आविष्कार का वर्णन कीजिए, या फिर ब्रिटेन में नहरें और रेलवे के आविष्कार ने ब्रिटेन को एक जादुई पथ पर कैसे अग्रसर किया, समझाइए। Describe the innovation of canals and railways in Britain and the invention of canals in Britain uh, magical development. तो किस तरह से मैजिकल डेवलपमेंट आया था इसे आप समझाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे लिख देंगे आप इस तरह से, और उसके बाद ये आता है आपका आगे।
ठीक है। फोर्थ, भाप की शक्ति के विकास का वर्णन कीजिए। भाप की शक्ति का विभिन्न क्षेत्रों में व्यापक रूप से प्रयोग होने लगा, सविस्तार इसको समझाइए, ठीक है। Describe the development of steam power. Steam power was widely used in various fields, discuss in detail. अब ये काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न था तो इसे भी यहाँ पे समझा दिया। इस तरह से बच्चों आज की हमारी ये वीडियो यहाँ पे खत्म हो जाती है। बच्चों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो और आपके जितने भी क्वेश्चन आंसर आपको इस चैप्टर के मैंने समझाए हैं वो आपको समझ में इजीली आ ही गए होंगे। समझ में आए हो तो लाइक करें, अपने दोस्तों को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी। लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा ताकि ऐसी आने वाली वीडियोस आप तक पहुंच सकें। हम मिलेंगे आपके आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए और अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।